आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर google dialer है, आप google dialer से Call पे बात करते हैं। Call पे बात करते समय Call को recording करते हैं। आप जिसका भी Call अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर रिकॉर्ड करते हैं, वहाँ पे एक sound होता है this call recording on का। जिस भी पर्सन से आप Call पे बात करते हैं, वहाँ पे एक sound आता है this call recording on का। आप जिससे भी Call पे बात करते हैं, वहाँ पे एक sound होता है call recording ऑन का। जिस भी बंदे या बंदी से आप Call पे बात करते हैं, उसको पता चलता है आप उसके Call को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर और रिकॉर्ड कर रहे हैं। वो आपसे कह देती है या कह देता है कि आप उसके Call को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर और रिकॉर्ड क्यों कर रहे हैं। आपको यहाँ पे call recording sound को डिसेबल करने के लिए आपको यहाँ पे तीन setting करना है। जो लास्ट के दो setting है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और पहला setting उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपको इसमें क्या तीन setting करना है, आ, आप सभी को google dialer के अंदर आपको यहाँ पे तीन setting करना है। वो तीन setting क्या है आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर वो कैसे करना है जिससे Google dialer call recording sound हमेशा के लिए डिसेबल हो सकता है। आप किसी से भी Call पे बात करें, किसी का भी Call अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर रिकॉर्ड करें, ना कोई वहाँ पे announcement होगा, ना वहाँ पे कोई sound होगा। ये जो तीन setting है आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा खास, बहुत ज़्यादा यूजफुल और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो सकती है। यदि आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर google dialer को यूज करते हैं, google dialer से call recording करते हैं, यहाँ पे तीन setting के बारे में बताने वाला हूँ। आपको तीन setting करना है जिससे आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर Google dialer call recording sound हमेशा के लिए डिसेबल हो जाए, आप सभी को call recording करने में कोई भी दिक्कत महसूस न हो। चलिए आपको बताते हैं तीन setting क्या है जिससे आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर Google dialer call recording sound हमेशा के लिए डिसेबल हो सकती है। क्या setting है जिसके बारे में आप सभी को बिल्कुल भी नहीं पता है। यदि आप इसके बारे में जानोगे, कहोगे काश इसके बारे में पहले मुझे पता होता, ये setting मैं पहले कर लिया होता। ये जो setting है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आप सभी के लिए, बहुत ज़्यादा खास आप सभी के लिए है। यदि आप google dialer से call recording करते हैं, किसी से बात करते हैं, वहाँ पे एक sound होता है this call recording on का। आप जिससे भी बात करते हैं, जैसे कि आप किसी बंदे या बंदी से Call पे बात करते हैं google dialer से, आप उसके Call को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर google dialer से recording करते हैं, वहाँ पे क्या होता है, एक sound होता है this call recording on का। अब जिससे भी आप बात करते हैं वहाँ पे एक sound होता है रिकॉर्डेड, Call रिकॉर्डेड, इस तरह आपको यहाँ वहाँ पे एक sound सुनाई देगा google dialer का। जैसे आप call recording पे आइकन पे क्लिक करते हैं, वहाँ पे एक sound क्रिएट करता है, एक नोटिफिकेशन बनाता है और वहाँ पे एक सेंड कर देता है।
आप जैसे ही नोटिफिकेशन बना के सेंड करता है, उसको पता चलता है आप उसके Call को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर और रिकॉर्ड कर देते हैं। वो आपसे कह देता है या कह देती है कि आप मेरे Call को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर और रिकॉर्ड क्यों कर रहे हैं। ये setting आप सभी को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर बहुत ही ध्यान से करना है। आपको इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है। वीडियो को कहीं पे स्किप कर देते हैं, वीडियो को एंड तक नहीं देखते हैं। आप Google dialer call recording sound को कभी भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर डिसेबल नहीं कर सकते हैं। यदि आपने ये setting अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर पहले से ही कर रखा है, आप Google dialer call recording sound को डिसेबल कर दिया है। ये ऐसा setting है जिसके बारे में कुछ ही लोगों को पता है, बाकी कुछ लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता है। आप google dialer से Call करते हैं, Call करते समय कॉल recording करते हैं, वहाँ पे sound होता है कॉल recording ऑन का। आप इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, आप इसको डिसेबल करते करते थक चुके हैं, लेकिन एक और recording sound डिसेबल नहीं हो रहा है। यहाँ पे जो मैं आपको setting के बारे में बताने वाला हूँ, वो setting करते ही आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर Google dialer call recording sound हमेशा के लिए डिसेबल हो सकता है। अगर आपने इस वीडियो को प्ले कर दिया अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर, इस वीडियो को आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर देख रहे हैं, तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, वीडियो को कहीं पे स्किप मत करना। तो आज की वीडियो आप सभी के लिए शुरू करते हैं, आपको इसके बारे में पूरा डिटेल से बताते हैं। यदि आप Google dialer call recording sound को हमेशा के लिए डिसेबल करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, वीडियो को कहीं पे स्किप मत करना। वीडियो को कहीं पे स्किप करते हैं आप इसके बारे में नहीं समझ पाओगे, तो कहोगे इसके बारे में मुझे पहले पता होना चाहिए था। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपको इसके बारे में पूरा डिटेल से बताते हैं। सबसे पहले आपको मेरे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करना है जिसका नाम है एंड्रॉयड राजू। आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक कर देना है, जिससे आपको सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन एंड्रॉयड राजू चैनल पे आपको सबसे पहले मिल सके। मेरे चैनल का नाम है RajuGTech, ये मेरा सेकंड चैनल है जिसका नाम है एंड्रॉयड राजू। आपको यहाँ पे अपना सपोर्ट दिखाना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, आपको इसके बारे में डिटेल से बताते हैं। आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर इस तरह का एक क्रोम ब्राउज़र होगा, आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर होता है क्रोम। सबसे पहले आप सभी को क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। तो यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। आप सभी को क्रोम ब्राउज़र को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर ओपन कर लेना है। ओपन हो जाने के बाद आपको यहाँ पे एक Google का सर्च बार आपको यहाँ पे दिखाई देगा। आपको यहाँ पे सर्च बार में आपको क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे टाइप करना है सर्च बार में google dialer.
फिर आप सभी को यहाँ पे एक कोने में आपको इस तरह यहाँ पे तिल जैसा दिखेगा, कोने पर आपको दिखेगा, आपको कोने पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा डेस्कटॉप साइट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट वाले नंबर पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा बिकम ए टेस्टर, आपको बिकम ए टेस्टर पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो तीन सेकंड तक आपको वेट करना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर। फिर आपको यहाँ पे दिखाई देगा लाइव द प्रोग्राम, आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर इस तरह आपको यहाँ पे दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे दो तीन सेकंड के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर रुकना है। फिर आप सभी को यहाँ पे री इंस्टॉल पे आपको क्लिक करना है। ये आपको Google प्ले स्टोर पे ले जाएगा। आपको यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने google dialer को Beta में अपडेट करना है। Beta में अपडेट हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा ओपन, आपको ओपन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ओपन पे क्लिक करते हैं google dialer आपको हाई हेलो करता है, आपको यहाँ पे देख सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे देखेगा थ्री डॉट, आपको थ्री डॉट पे यहाँ पे सबसे पहले आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर देना। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा सेकंड नंबर पे setting, फर्स्ट नंबर दिखाई देगा call history, second number setting और थर्ड नंबर दिखाई देगा आपको हेल्प एंड फीडबैक। आपको यहाँ पे सेकंड वाले नंबर पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे सबसे फर्स्ट नंबर दिखाई देगा कॉलर आईडी एंड स्पैम, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक हो जाने का आपको यहाँ पे दो बॉक्स दिखाई देंगे इस तरह का, आपको यहाँ पे पहले वाले बॉक्स पे क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पे सेकंड वाले बॉक्स पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा बैक, आपको बैक पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा call recording, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे एक आपको इनेबल करना है, एक बॉक्स पे क्लिक करके यहाँ पे एक बॉक्स आपको दिखाई देता है, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे दिखाई देगा अलाउ रिकॉर्ड, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे बैक पे क्लिक कर देना है। फिर आपको थोड़ी नीचे जाना है, आपको यहाँ पे दिखाई देगा कॉलर आईडी announcement, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा नेवर, आपको यहाँ पे अलाउस पे क्लिक कर देना है। फिर आपको बैक पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे जाना नीचे, आपको यहाँ पे दिखाई देगा फ्लिप टू साइलेंस, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक हो जाने के बाद आपको यहाँ पे एक बॉक्स दिखाई देगा, आपको इस पर टाइप करके आपको इसे अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर इनेबल कर लेना है। तो यहाँ पे इनेबल पे क्लिक करते हैं। फिर आप सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर इस तरह का एक Google प्ले स्टोर होता है, सभी के मोबाइल फ़ोन के अंदर होता है। आपको Google प्ले स्टोर पे आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे एक सर्च बार आपको यहाँ पे दिखाई देगा, आपको यहाँ पे सर्च बार में आपको यहाँ पे टाइप करना है, टाइप में लिखना है call recording प्रो, आपको इस तरह यहाँ पे सर्च कर लेना है।
यहाँ पे सर्च हो जाने के बाद आपको नीचे जाना है। आपको यहाँ पे यहाँ पे ऑटो Call रिकॉर्डर प्रो यहाँ पे दो सौ रुपये का है। ये बहुत ज़्यादा बेस्ट Call recording एप्लीकेशन है। फिर आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन दिखाई देगा, R M C Android call recorder. आपको इस एप्लीकेशन का पहले टर्म एंड कंडीशन पढ़ लेना है, फिर जाके आपको इस एप्लीकेशन को मोबाइल फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ से आप Call recording करेंगे, कोई भी sound, कोई भी announcement नहीं होगा। आप यहाँ से Call recording करेंगे तो एक sound होगा, जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे आपको इस तरह Call recording sound होगा। यहाँ से जब भी आप Call recording करेंगे, यहाँ पे आप Google dialer call recording sound को कभी भी आप डिसेबल नहीं कर सकते हैं। आप बिल्कुल भी डिसेबल नहीं कर सकते हैं। जो मैंने एप्लीकेशन के बारे में बताया, उस एप्लीकेशन से आप Call recording sound को डिसेबल बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। सिर्फ वहाँ से आप Call recording कर सकते हैं। वहाँ से Call recording करेंगे, कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी Call recording sound नहीं होता है वहाँ से। I hope आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का दिन रात शुभ रहे, आपके पूरे परिवार का दिन रात शुभ रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।